Hello friends, welcome to sunbik classes. आज के वीडियो है pratiyogita darpan के मई महीने में दिया गया saar sangrah। इसके सारे प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, हमेशा एग्जाम में इससे प्रश्न देखने को मिलता है। आप इसे पूरा देखें, काफ़ी फायदा होगा। रेगुलर हमारे चैनल पे इसे मंथ वाइज लोड किया जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले इतिहास के सेक्शन से भारतीय इतिहास एवं संस्कृति। पहला प्रश्न है, किस शासक के शासनकाल में प्रयाग में प्रति पांचवें वर्ष एक समारोह का आयोजन होता था? इसे महामोक्ष परिषद कहा जाता था। और इसका आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन के शासनकाल में। हर्षवर्धन वर्धन वंश के था और इसकी राजधानी कन्नौज था। अगला प्रश्न है कि महापाषाण संस्कृति 1500 से 1000 ईसा पूर्व हमें दक्षिण भारत के उस ऐतिहासिक युग से परिचित कराती है जब महापाषाण काल में उपयोग में लाए जाते थे। क्या चीज़ उपयोग में लाए जाते थे? तो बड़े पत्थरों से घेरी गई समाधियां या कब्र। नेक्स्ट देखते हैं, बौद्ध मत के विस्तार के बारे में सबसे पहला प्रमाणिक साक्ष्य किसे माना गया है? और इसका आंसर है अशोक के शिलालेख। अशोक के समय ही तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था पाटलिपुत्र में। नेक्स्ट देखते हैं, न्यूमिस्मेटिक्स क्या है? तो यह सिक्कों एवं धातुओं के अध्ययन को कहा जाता है न्यूमिस्मेटिक्स। अगला प्रश्न देखते हैं कि वैदिक काल में किस यज्ञ में सूरा का प्रयोग किया जाता था? और इसका आंसर हो जाएगा सौतामणि में। अगला है, किस युग में मानव भोजन संग्रह करने लगा था? तो नवपाषाण युग में मानव भोजन संग्रह करने लगा था। महेंद्रादित्य की उपाधि किसने धारण की? और इसका आंसर हो जाएगा कुमारगुप्त ने। कुमारगुप्त ने महेंद्रादित्य की उपाधि धारण किया था। ईसा की प्रारंभिक सदियों में भारत तथा रोम के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंधों की सूचना किस पुरा स्थल की खुदाई से प्राप्त होती है? और इसका आंसर हो जाएगा अरिकमेडु। अगला देखते हैं कि भारत की रुई अन्य रुइयों से अधिक सफ़ेद है, यह विचार किसका था? और इसका आंसर हो जाएगा मेगास्थनीज का। नेक्स्ट है, हर्षचरित में किस शासक को हून हरिणी केसरी कहा गया है? हून हरिण केसरी कहा गया है। और इसका आंसर हो जाएगा प्रभाकर वर्धन को। अगला सेक्शन देखते हैं राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन से। उसके पहले प्रश्न है, हिंदू और मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन मंडल का प्रावधान किया गया था, कब किया गया था? तो मिंटो मार्ले सुधार द्वारा। अगला है, किस सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज पूर्ण स्वतंत्रता को अपना लक्ष्य घोषित किया था? और इसका आंसर हो जाएगा लाहौर उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता के लक्ष्य घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, किसने एक बार टिप्पणी की कि नेहरू एक देशभक्त है जबकि जिन्ना एक राजनेता है? और इसका आंसर हो जाएगा सर मोहम्मद इकबाल ने बोला था कि नेहरू एक देशभक्त है जबकि जिन्ना एक राजनेता है। अगला देखते हैं, किसने कहा कि साइमन कमीशन रिपोर्ट को बकवास के ढेर पर फेंक दिया जाना चाहिए? और इसका आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी ने कहा था कि साइमन कमीशन रिपोर्ट को बकवास के ढेर पर फेंक दिया जाना चाहिए।
अगला है उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत विभाजन के बाद किसे संयुक्त रक्षा समिति, जिसे सैनिक कर्मचारियों, हथियारों एवं युद्ध सामग्रियों के विभाजन की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, का सर्वोच्च सेनापति बनाया गया था? इसका आंसर हो जाएगा रेड क्लिफ को। अगला है, किस दिन को मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के रूप में घोषित किया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के रूप में घोषणा किया था। नेक्स्ट है, साइमन कमीशन का भारतीयों ने बहिष्कार किया क्योंकि यह भारतीय प्रतिनिधित्व के बिना एक सर्वश्वेत आयोग था, इसमें भारतीय प्रतिनिधित्व नहीं था। अगला है, 6 अप्रैल 1930 को भारत के इतिहास में अच्छी तरह से जाना जाता है क्योंकि यह तारीख इससे जुड़ी है महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च से। नेक्स्ट देखते हैं, महात्मा गांधी के साथ किस मुसलमान ने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? और इसका आंसर हो जाएगा शौकत अली ने। महात्मा गांधी के साथ शौकत अली ने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी। अगला देखते हैं, भारत के शासन में एक प्रतिनिधि और लोकप्रिय तत्व को पेश करने का पहला प्रयास किसके द्वारा किया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के द्वारा। नेक्स्ट सेक्शन देख लेते हैं भारतीय राज व्यवस्था एवं संविधान से। लॉकडाउन के दौरान भारत सरकार के द्वारा प्रयुक्त असाधारण शक्तियों को विधिक आधार निम्नलिखित में किन कानूनों से प्राप्त हुआ? और इसका आंसर है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 एवं एपिडेमिक डिजीज एक्ट उन्नीस सौ अठारह सौ संतानवे। डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 और एपिडेमिक डिजीज एक्ट अठारह सौ संतानवे। अगला है, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है, यह व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? तो ये उपबंधित है अनुच्छेद 137 में। सर्वोच्च न्यायालय जो अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश को पुनरावलोकन कर सकता है। अगला है, संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा विनिश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर अवध कर होगी? और इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 141 में वर्णन है। नेक्स्ट है, राज्य विधान परिषदों में सदस्यों की संख्या किस पर निर्भर करती है? और इसका आंसर हो जाएगा विधानसभा की सभी सदस्य संख्या के आधार पर। अगला देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? और इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद सत्तावन। अगला है, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान किए जाते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 18 के द्वारा। अगला देखते हैं, किसी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सामान्यतः अधिकतम कितनी अवधि के लिए लगाया जा सकता है? और इसका आंसर हो जाएगा अधिकतम 3 वर्ष तक लगाया जा सकता है अनुच्छेद 356 के तहत।
अगला है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। इसका मतलब है कि भारतीय राज्य किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है। नेक्स्ट है, वे दो शब्द कौन से हैं जिनका संशोधन बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया है? और वो दो शब्द है समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष। अगला देखते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल है। तो भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल है अनुच्छेद इक्यावन क में। नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं भारत एवं विश्व का भूगोल। कौन से ग्रह को सुबह का और शाम का तारा कहा जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा शुक्र ग्रह को। नेक्स्ट है, आकार के हिसाब से निम्नलिखित में से सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? और इसका आंसर हो जाएगा बृहस्पति। मौसम की भविष्यवाणी में किसकी सहायता ली जाती है? और इसका आंसर हो जाएगा भूस्तरीय उपग्रह की। नेक्स्ट देखते हैं, केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर किस द्वीप पे स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा दक्षिण अंडमान में स्थित है पोर्ट ब्लेयर। अगला है, संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो संसार की सबसे लंबी नदी नील नदी है। पृथ्वी पर समुद्र तल से सबसे गहराई वाला स्थान कौन सा है? और इसका आंसर हो जाएगा मारियाना ट्रेंच। नेक्स्ट है, दमन गंगा नदी से कहाँ बहती है? अगला है, दमन गंगा नदी से कहाँ बहती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा दादर नगर हवेली से। अगला है, डुरंड रेखा किन दो देशों के बीच का अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? तो डुरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान के बीच का अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी का नाम है सैडल पीक। अगला है, चमेरा बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? चमेरा बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में रावी नदी पर। अगला सेक्शन देखते हैं पर्यावरण एवं जैव विविधता से। जैव विविधता की प्रचुरता तथा क्षेत्र विशेषी जीवों की प्रमुखता वाले संवेदनशील स्थल को क्या कहते हैं? और इसे कहते हैं तप्त स्थल। नेक्स्ट है, पृथ्वी की सतह पर जल, वायु एवं भूमि सहित जीवों का मंडल क्या कहलाता है? और यह कहलाता है जीव मंडल। अगला है, आई यू सी एन किस क्षेत्र में संलग्न संगठन है? तो यह जीव संरक्षण के क्षेत्र में संगठन है। अगला है, निरंतर हास के कारण शीघ्र ही संकटग्रस्त की श्रेणी में आने वाली आंशिक आंशिक वाली जाति को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं सुवेद जाति। निरंतर हास के कारण शीघ्र ही संकटग्रस्त की श्रेणी में आने की आशंका वाली जाति को क्या कहते हैं? सुवेद जाति। अगला देखते हैं, पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन की उपस्थिति से क्या होता है? तो यह पराबैंगनी किरणों की पृथ्वी के भीतर प्रवेश करने से रोकने में सहायता करती है। जो पृथ्वी के वायुमंडल में ओजोन परत है वह पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी के भीतर प्रवेश करने से रोकती है।
अगला है, पहाड़ों पर काफ़ी नमी एवं जल होता है, फिर भी यहाँ मरुद्भिद क्यों होते हैं? और इसका आंसर है, ढलानों के कारण पानी बह जाता है और पौधे द्वारा उपयोग में नहीं लाया जाता है। नेक्स्ट है, एक पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादकों एवं उपभोक्ताओं की संख्या को कौन निश्चित करते हैं? तो ये निश्चित करता है जलवायु संबंधी कारक। अगला है, मोल्लेम राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है, कहाँ स्थित है मोल्लेम राष्ट्रीय उद्यान? तो यह गोवा राज्य में स्थित है। अगला है, मरुस्थलीय भवन किससे होता है? तो बहुत उच्च तापमान एवं कम वर्षा के कारण मरुस्थलीय भवन होता है। अगला देखते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो ऊर्जा का प्रमुख स्रोत सूर्य है। नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था से आर्बिट्रेज का क्या अभिप्राय है? आर्बिट्रेज का क्या अभिप्राय है? और इसका सही आंसर हो जाएगा, स्वतंत्र विदेशी मुद्रा बाजार से कम मूल्य पर क्रय की गई मुद्रा को अन्यत्र ऊंचे मूल्य पर बेचने की क्रिया को आर्बिट्रेज कहते हैं। बीएन युगांतर समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? बीएन युगांतर समिति किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह राष्ट्रीय सामाजिक सहायता योजना से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं कि प्रत्येक पूर्ति अपनी मांग स्वयं पैदा करती है, यह नियम किसने प्रतिपादित किया था? प्रत्येक पूर्ति अपनी मांग स्वयं पैदा करती है और ये नियम प्रतिपादित किए थे जेबी से ने। अगला है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? और इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पंचानवे में। नेक्स्ट है, भारत में शेयर बाजारों के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य कौन सा संगठन करता है? और इसका आंसर हो जाएगा भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी। भारत में शेयर बाजारों के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य करता है सेबी। अगला है, भारत में कर्मचारियों की महंगाई भत्ते निर्धारित करने का आधार क्या होता है? तो इसका होता है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। नेक्स्ट देखते हैं, कौन से सूचकांक मानव विकास सूचकांक एचडीआई की गणना में सम्मिलित किए जाते हैं? तो सम्मिलित किए जाते हैं जीवन प्रत्याशा, शिक्षा, प्रति व्यक्ति आय। अगला है, उद्योग के तीव्र विकास और औद्योगिकरण की रणनीति मुख्य रूप से किस योजना का अंग थी? और इसका आंसर हो जाएगा द्वितीय योजना का। उद्योग में तीव्र विकास, औद्योगिकरण की रणनीति मुख्य रूप से योजना के अंग थे द्वितीय योजना के। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार द्वारा घोषित योजना संगम योजना ने किस वर्ग के कल्याण पर ध्यान केंद्रित किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा विकलांग वर्ग के। अगला सेक्शन देखते हैं खेल कूद से। खेल कूद के पहले प्रश्न है कि टेनिस के किन स्पर्धाओं को ग्रैंड स्लैम स्पर्धाएं कहा जाता है? तो ये चार हैं, Australia Open, French Open, Wimbledon एवं अमेरिकी ओपन। अगला है, ओलंपिक में भाग लेने वाली भारत की ओर से पहली महिला का नाम क्या था? और पहली महिला का नाम था मेरी लीला रो। नेक्स्ट है, शतरंज खेल में कितने खाने या वर्ग होते हैं? और इसका आंसर हो जाएगा चौंसठ खाने होते हैं। फुटबॉल के गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो फुटबॉल को के गोल पोस्ट की चौड़ाई चौबीस दशमलव छः छः फीट होती है।
Equal to seven point three two metre के बराबर। अगला है, राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो क्रिकेट पिच की लंबाई बीस दशमलव एक दो मीटर होती है। बनाना किक किस खेल से संबंधित शब्द है? तो बनाना किक फुटबॉल खेल से संबंधित है। क्रिकेट से संबंधित प्रेमदासा स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो श्रीलंका देश में स्थित है। हॉकी में कितनी दूरी से पेनाल्टी स्ट्रोक मारा जाता है? तो हॉकी में पेनाल्टी स्ट्रोक आठ गज की दूरी से मारा जाता है। नेक्स्ट है, क्रिकेट के किस टेस्ट श्रृंखला से एशेज कप संबंधित है? तो यह संबंधित है ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड टेस्ट श्रृंखला से। अगला सेक्शन देखते हैं कृषि से। I R twenty किस चीज़ की अधिक पैदावार होने वाली किस्म है? और इसका आंसर हो जाएगा चावल के। I R twenty चावल के उन्नत किस्म है। अगला है, भारत में वह कौन सा राज्य है जहां आलू की प्रति हेक्टेयर पैदावार सर्वाधिक होती है? और इसका आंसर हो जाएगा पंजाब। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है कहाँ? तो भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है कानपुर में। अगला प्रश्न है, भारत में कृषि को दुष्प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है? तो वो है वृष्टि। नेक्स्ट है, उस खाद्य फसल का नाम बताइए जो भारत में सबसे अधिक उपज देती है। और इसका सही आंसर हो जाएगा चावल। अगला है, भारतीय सब्जी शोध संस्थान स्थित है कहाँ स्थित है? भारतीय सब्जी शोध संस्थान, इसका आंसर हो जाएगा वाराणसी में। नेक्स्ट है, गेहूं का वनस्पतिक नाम क्या है? तो गेहूं का वनस्पतिक नाम है ट्रिटिकम एस्टिवम। अगला है, जगन्नाथ है, क्या है जगन्नाथ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यह चावल के उत्परिवर्तन किस्म है। नेक्स्ट है, चने का वनस्पतिक नाम क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा साइसर एरिटीनम। अगला है, भारत में सबसे अधिक दाल का उत्पादन कौन सा राज्य करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में दाल का उत्पादन सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं कंप्यूटर ज्ञान से। Magnetic tapes, floppy disk, optical disk, flash memory और हार्ड डिस्क किसका उदाहरण है? और इसका आंसर हो जाएगा सहायक मेमोरी का। लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? तो यह मल्टी यूजर मल्टीटास्किंग है। ओडीबीसी का पूरा नाम क्या है? तो ओडीबीसी का पूरा नाम है ओपन डाटाबेस कनेक्टिविटी। नेक्स्ट है, टीएफटीपी का पूरा नाम क्या है? तो टीएफटीपी का पूरा नाम है trivial file transfer protocol. Next है, W W service web server और वेब ब्राउजर के बीच संपर्क स्थापित करने के लिए एचटीटीपी प्रोटोकॉल इस्तेमाल करती है।
नेक्स्ट है, उस हार्डवेयर को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर में डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में बदलता है और टेलीफोन लाइंस द्वारा भेज सकता है? तो उसे कहते हैं मॉडम। नेक्स्ट है, आईपी एड्रेस कितने क्लासेस से में विभाजित होते हैं? तो आईपी एड्रेस पाँच क्लासेस में विभाजित होते हैं। नेक्स्ट है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम का हिस्सा जो अस्थायी रूप से मुख्य मेमोरी में रहता है कहलाता है कर्नल। अगला है, एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पर जाना कहलाता है ब्राउजिंग। नेक्स्ट है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से निम्नलिखित में किसका उदाहरण है? तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी से निम्नलिखित में किसका उदाहरण है? तो स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। अगला सेक्शन है विविध से देखते हैं कि भारत की पहली बोलने वाली फिल्म कौन सी थी? तो भारत की पहली बोलने वाली फिल्म थी आलम आरा। नेक्स्ट है, किस यौगिक को सामान्य फलों और उसके रस को सुरक्षित रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा सोडियम बेंजोएट। नेक्स्ट है, एक ही स्थान पर लगने वाले दो महाकुंभ मेलों के बीच कितना अंतराल होता है? तो यह अंतराल होता है बारह वर्षों की। अगला प्रश्न है कि यामिनी राय ने कला के किस क्षेत्र में नाम किया? और इसका आंसर हो जाएगा चित्रकला में, यामिनी राय। अगला है, पुष्कर मेले का आयोजन कहाँ होता है? तो पुष्कर मेले का आयोजन अजमेर में होता है। नेक्स्ट है, प्राचीन पौराणिक और विश्व विख्यात हरिहर क्षेत्र का मेला कहाँ लगता है? तो हरिहर क्षेत्र का मेला बिहार में लगता है। उस स्थान का नाम बताइए जहाँ गीतकार श्री त्यागराज के सम्मान में नियमित रूप से त्यागराज आराधना त्यौहार मनाया जाता है, और इसका आंसर हो जाएगा तंजावुर में। अगला है, हिंदी के पश्चात भारत की दूसरी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? और इसका आंसर हो जाएगा बांग्ला भाषा। हिंदी के पश्चात भारत की दूसरी सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा है बांग्ला भाषा। अगला है, भारत के किस भाषा को इटालियन ऑफ द ईस्ट कहा गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा तेलुगु को। नेक्स्ट है, देश के एकमात्र किस राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? और इसका सही आंसर हो जाएगा नागालैंड का। ये था pratiyogita darpan के मई महीने में दिया गया सार संग्रह। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।